हेलो दोस्तों, कमाल की वीडियो में धमाल करने के लिए आज हम फिर आपके साथ उपस्थित हैं। दोस्तों, आज की वीडियो में हम क्लास ट्वेल्थ organic chemistry में एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन करेंगे कि शीरा क्या है और गन्ने से शीरा कैसे प्राप्त किया जाता है, यह भी हम बताएंगे, है ना। तो दोस्तों, शीरा क्या है? किण्वन विधि द्वारा जो शीरा होता है, इस शीरे से एल्कोहल का निर्माण कैसे किया जाता है, इसको हम पूरा बहुत अच्छे से आपको समझाएंगे, है ना। तो दोस्तों, इससे पहले यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो अच्छा लगे, मज़ा आए तो वीडियो को लाइक भी कीजिएगा, ठीक है। चलो दोस्तों, तो इसको स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों हम आपको ये बता देते हैं कि इसका जो क्वेश्चन आता है वो कुछ किस टाइप से आता है। तो दोस्तों, इसका जो क्वेश्चन है कुछ इस टाइप से आता है कि शीरा क्या है, शीरा क्या है, किण्वन विधि द्वारा शीरे से एल्कोहल कैसे प्राप्त किया जाता है, शीरे से एल्कोहल को कैसे बनाया जाता है, इसको समझाइए पूरा अच्छे से, ठीक है। तो सबसे पहले दोस्तों हम इसमें आपको ये बताते हैं कि गन्ने के जो रस होता है उससे शीरा कैसे प्राप्त किया जाता है। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए आपको मैं बता दे रहा हूँ, ये आपको मैं पूड़ी वाला शीरा नहीं बता रहा हूँ, जो पूड़ी से शीरा बनता है वो वाला शीरा नहीं बता रहा हूँ, है ना। आप ध्यान रखना, जो गन्ने से शीरा बनता है उस शीरे की मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है। तो उसी शीरे को मैं बताऊंगा कैसे बनता है। तो दोस्तों आपको मैं बता रहा हूँ, आपको देखो, आपको ये तो पता होगा कि गन्ने के रस से गुड़ या शक्कर आपको प्राप्त होता है, गुड़ या शक्कर आपको बनता है। तो दोस्तों क्या होता है, गुड़ वाले जो गन्ने होते हैं वो अलग होते हैं और शक्कर वाले जो गन्ने होते हैं वो अलग होते हैं, है ना। आ, जो गुड़ वाले गन्ने होते हैं मेरे भाइयों वो होते हैं काले, है ना। जो काले गन्ने होते हैं वो गुड़ वाले गन्ने होते हैं, और जो शक्कर वाले गन्ने होते हैं, शक्कर वाले गन्ने होते हैं बिल्कुल पतले और बिल्कुल सफ़ेद होते हैं, है ना। कैसे होते हैं? सफ़ेद होते हैं और पतले होते हैं। ये शक्कर वाले गन्ने और गुड़ वाले गन्नों की पहचान हुई। अब हमें क्या करना है, इन गन्नों से गुड़ या शक्कर बनाना है, ठीक है। तो हमें तो शक्कर बनाना है, है ना, क्योंकि शक्कर हमें ज़्यादा पसंद है, है ना, क्योंकि मीठी होती है ना शक्कर, है ना, तो सबको पसंद होती है, है ना। तो सबसे पहले क्या करते हैं दोस्तों, जो गन्ने होते हैं, गन्ने से शक्कर बनाने के लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले जो गन्ने का रस होता है उस गन्ने के रस को चरखी से निकाल कर एक कढ़ाई में भर लेते हैं, एक कढ़ाई में भर लेते हैं। भर लेंगे, फिर क्या करेंगे, इस गन्ने के रस को क्या करेंगे, जलाएं, मतलब आगी में इसको गर्म करेंगे और दो, दो, दो से तीन दिन की ये पूरी प्रक्रिया प्रोसेस होती है। तो दो से तीन दिन में क्या होता है मेरे भाइयों कि जो गन्ने के रस होता है उससे शक्कर बन जाती है, और शक्कर बन जाती है तो शक्कर देखो क्रिस्टल के रूप में होती है, तो शक्कर के क्रिस्टल बन जाते हैं।
अब शक्कर के क्रिस्टल बन जाते हैं तो क्या किया जाता है, उन शक्कर के क्रिस्टलों को इस कढ़ाई में से बाहर निकाल लिया जाता है। अब कढ़ाई में से बाहर निकाल लिया जाता है, इसके बाद इसके बाद क्या होता है मेरे भाइयों, इस इसमें क्या होता है, इस कढ़ाई में हल्का पीले रंग का, मतलब हल्का पीले रंग का, ज़्यादा ऐसा नहीं कि डार्क पीला है ना, हल्के पीले रंग का एक गाढ़ा सा, कैसा गाढ़ा सा चाशनी जैसा द्रव बचता है। कैसा? चाशनी जैसा द्रव बचता है। तो जो गन्ने के रस, सॉरी, गन्ने के रस से शक्कर के क्रिस्टल जब बाहर कर लिए जाते हैं तो उसके पश्चात जो हल्के पीले रंग का गाढ़ा चाशनी जैसा जो द्रव बचता है उस द्रव को ही हम बोलते हैं सीरा। क्या बोलते हैं? सीरा बोलते हैं। तो याद रखना कि गन्ने के रस से शक्कर के क्रिस्टल बाहर कर लेने के बाद जो हल्के पीले रंग का गाढ़ा चाशनी जैसा जो द्रव बचता है कढ़ाई में, उसको ही हम क्या बोलते हैं? सीरा बोलते हैं। क्या बोलते हैं? सीरा। अब इस सीरे से हमें किसका निर्माण करना है? एल्कोहल का निर्माण करना है, है ना। तो देखो सीरा कैसा होता है? गाढ़ा होता है, ठीक है। सीरा कैसा होता है? गाढ़ा होता है। और सीरे से अब हमें क्या करना है? इस एल्कोहल का निर्माण करना है, है ना। तो सबसे पहले मेरे भाइयों मैं क्या करूंगा कि जो सीरा होता है, इस सीरा का सबसे पहले किया जाता है तनुकरण। क्या किया जाता है? तनुकरण। अब तनुकरण तो जानते ही हो, है ना। तनुकरण क्या होता है? उसको पतला करना। क्या करना? पतला करना, है ना। तो इसमें हम क्या करते हैं, आठ से दस परसेंट, आठ से लेकर दस परसेंट इसमें मतलब जल मिलाकर आठ से दस परसेंट इसको पतला कर लेते हैं। ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा पतला कर लिया, जल जैसा पतला कर लिया, ऐसा नहीं, है ना। तो सीरा जो होता है वो गाढ़ा होता है, उसमें हम क्या मिलाएंगे? जल मिलाएंगे, और जल मिलाकर हम उसको आठ से दस परसेंट तक पतला कर लेंगे। एनी प्रॉब्लम? अब आठ से दस परसेंट तक हमने पतला कर लिया। इसके बाद हम इसमें कुछ मिला देंगे अमोनियम सल्फेट। क्या मिला देंगे? Ammonium sulphate. N H four का होल ट्वाइस एस ओ फोर, ये होता है अमोनियम सल्फेट। तो कुछ मिला देंगे इसमें हम अमोनियम सल्फेट। ये हो गया इसका तनुकरण। अब तनुकरण हो गया। अब तनुकरण के बाद मेरे भाइयों हम क्या करेंगे, इसका करेंगे किण्वन। क्या करेंगे? किण्वन। अब ये किण्वन क्या होता है, है ना, तो समझा रहा हूँ, है ना। अब किण्वन हम कैसे करते हैं, किण्वन में करते क्या है, तो देखो आपने तनुकरण के बाद जो विलयन प्राप्त किया है, आपने जो तनुकरण किया है उस तनुकरण के बाद आपने जो विलयन प्राप्त किया है उस विलयन में आप मिला दोगे ईस्ट। क्या मिला दोगे? ईस्ट मिला दोगे, है ना।
और ईस्ट मिलाकर इसमें, ईस्ट मिलाकर इसको दो से तीन दिन के लिए, कितने दिन के लिए? दो से तीन दिन के लिए 25 से 30 डिग्री सेल्सियस ताप पर आप रख दोगे। आपने क्या किया, इसमें क्या मिलाया? ईस्ट मिलाया। किण्वन कर रहे हो ना, तो किण्वन कर रहे हैं तो इसमें हम क्या मिलाएंगे? ईस्ट मिलाएंगे। और ईस्ट मिलाकर इसको दो से तीन दिन के लिए 25 से 30 डिग्री सेल्सियस ताप पर रख देंगे। रख दिया। अब रख दिया तो अब आगे क्या होगा उसको समझो, है ना। तो पहले मेरे भाइयों आप इतना समझ लो कि जो ईस्ट होता है, ये ईस्ट में दो प्रकार के एंजाइम होते हैं। ईस्ट होता है ना, इस ईस्ट में दो प्रकार के एंजाइम होते हैं। एक होता है इनवर्टेज एंजाइम, कौन सा एंजाइम? इनवर्टेज एंजाइम, है ना। और दूसरा होता है मेरे भाइयों जाइमेज एंजाइम। कौन सा एंजाइम? जाइमेज एंजाइम। दो एंजाइम होते हैं, एक इनवर्टेज और एक होता है जाइमेज, है ना। तो इनवर्टेज एंजाइम क्या करेगा, जो इनवर्टेज एंजाइम है मेरे भाइयों, जो इनवर्टेज एंजाइम है, ये जो शक्कर हो, देखो गन्ना का रस से हमने शीरा बनाया है तो उसमें मिठास तो होगी, कुछ तो शक्कर के कण होंगे उसमें, है ना। तो जो इनवर्टेज क्या करेगा कि जो शीरा में शक्कर होगी उस शक्कर को अपघटित कर देगा, और शक्कर को अपघटित करके क्या बना लेगा? ग्लूकोज। क्या बना लेगा? ग्लूकोज, और बना देगा फ्रैक्टोज, है ना। तो ग्लूकोज और फ्रैक्टोज बना दिया। तो ग्लूकोज का फॉर्मूला होता है C six H twelve O six, है ना, और बना देगा फ्रैक्टोज। तो ग्लूकोज और फ्रैक्टोज बना देगा, और फ्रैक्टोज का फॉर्मूला भी यही होगा, ठीक है। अब ग्लूकोज और फ्रैक्टोज बन गया। अब इसके बाद कौन आएगा? जाइमेज एंजाइम। तो ये जाइमेज एंजाइम क्या करेगा, जो ग्लूकोज और फ्रैक्टोज होगा वो ग्लूकोज और फ्रैक्टोज को किस में चेंज कर देगा? एल्कोहल में चेंज कर देगा, है ना, एल्कोहल में चेंज कर देगा। तो इस प्रकार से एल्कोहल का निर्माण होता है। तो आइए अब हम समझते हैं कि एल्कोहल का निर्माण कैसे होता है।
इसके बाद क्या होगा दोस्तों, जो शीरे में उपस्थित शक्कर, जो देखो शीरा है मीठा तो हो गई है ना, तो जो शीरे में उपस्थित जो शक्कर होती है वो इन्वर्टेज एंजाइम की उपस्थिति में, अब ये इन्वर्टेज एंजाइम कहाँ से आ गया है ना, तो दोस्तों जो ईस्ट होता है उस ईस्ट में दो एंजाइम होती है, मैंने आपको बता के रखा, एक इन्वर्टेज और एक जाइमेज, है ना। हम इसका किण्वन करा रहे हैं ना, तो जो विलयन में हमने ईस्ट मिलाया है और दो से तीन दिन के लिए पच्चीस से तीस डिग्री सेल्सियस ताप पे रख दिया है ना, तो क्या होगा कि जो शीरे में उपस्थित जो शक्कर है, है ना, वो इन्वर्टेज एंजाइम की उपस्थिति में, कौन से एंजाइम की उपस्थिति में? इन्वर्टेज। ये इन्वर्टेज एंजाइम कहाँ है? ईस्ट में है, ठीक है। तो इन्वर्टेज एंजाइम की उपस्थिति में ग्लूकोज व फ्रैक्टोज में परिवर्तित हो जाता है। इतना आप समझ गए, ठीक है। इसकी रिएक्शन और मैं बताता हूं। देखो शक्कर का फॉर्मूला क्या होता है, शक्कर का फॉर्मूला होता है C twelve H twenty two O eleven, ये शक्कर है, है ना, ये शक्कर का फॉर्मूला है, ठीक है। अब ये किसकी इन्वर्टेज एंजाइम की उपस्थिति में, ठीक है, तो इसमें थोड़ा सा आपको क्या तनुकरण किया है तो उसमें जल तो होगा ही होगा, पहले से ही जल होगा, तनुकरण पहले ही कर चुके ना। हाँ, तो ये शक्कर है एच टू के साथ क्रिया कर लेती है, किसकी उपस्थिति में, इन्वर्टेज, इन्वर्टेज एंजाइम की उपस्थिति में, इन्वर्टेज एंजाइम की उपस्थिति में, ठीक है। तो ये जल से क्रिया करके क्या बना देती है, ग्लूकोज और फ्रक्टोज। तो ग्लूकोज क्या होता है, C six H twelve O six, ठीक है, और फ्रक्टोज क्या होता है, सी सिक्स एच ट्वेल्व और ओ सिक्स। ग्लूकोज और फ्रक्टोज के फॉर्मूले बिल्कुल सेम हैं, लेकिन इनकी संरचना में अंतर है। आगे जब मैं चौदह यूनिट आपको पढ़ाऊंगा तब मैं इनकी संरचना को बनाऊंगा, ठीक है। तो ये हुआ हमारा ग्लूकोज और ये हुआ हमारा फ्रक्टोज, फ्रक्टोज, ठीक है। अब इसको बैलेंस करना है तो देखो कार्बन कितने हैं, बारह हैं इधर, तो छह और छह बारह। हाइड्रोजन हमारे पास कितने हैं, बाईस, यहाँ बारह दूनी कितने हो गए, चौबीस। हम इसके दो अणु लेंगे, ठीक है। कार्बन हमारे पास कितने हैं, कार्बन हमारे पास, हाँ कोई दिक्कत नहीं, एक ही अणु से काम चल जाएगा, क्योंकि बाईस है ना और दो चौबीस, तो बारह दूनी चौबीस, ग्यारह और एक ये बारह, तो ठीक है छह और छह बारह, ये बैलेंस भी हो, ठीक है, इतना हो गया। अब देखो ये किण्वन कर रहा है ना, ये उसी में हो रहा है, जो हम किण्वन दो से तीन दिन तक कर रहे हैं ना, उसी में ये चीज हो रही है, ठीक है। अब उसी में ग्लूकोज और फ्रक्टोज बन गया, ठीक है। अब आगे क्या होगा, देखो इन्वर्टेज एंजाइम ने तो ये अपना काम कर दिया। अब ईस्ट में एक एंजाइम जाइमेज तो भी होता है ना, तो इतना होगा, इसके बाद जाइमेज एंजाइम जागेगा, नींद से जागेगा, है ना। तो जाइमेज क्या करेगा, जाइमेज क्या करेगा, ग्लूकोज, है ना। तो अब यहां पर हमने ऐसा लिखा है, अब ग्लूकोज जाइमेज एंजाइम की उपस्थिति में एल्कोहल में परिवर्तित हो जाएगा। तो ग्लू-, जो जाइमेज एंजाइम जागेगा और ग्लूकोज को किसमें चेंज कर देगा, एल्कोहल में चेंज कर देगा, ठीक है। कैसे करेगा उसको हम जानते हैं, है ना। तो देखो ये हमारा ग्लूकोज रहा C six H twelve O six, ये हमारा ग्लूकोज रहा, है ना, ग्लूकोज, ग्लूकोज रहा। अब इन जो ये ग्लूकोज है, ये ग्लूकोज किसकी उपस्थिति में, जाइमेज की उपस्थिति में, और ये जाइमेज क्या है, एंजाइम है, है ना। तो जाइमेज के जितने भी जीवाणु होंगे, है ना, वो इस पर कार्य करने लगेंगे, इस पर हावी हो जाएंगे, है ना। और इस पर हावी हो जाएंगे तो इसको जब तक हावी रहेंगे, जब तक कि ये ग्लूकोज है ना एल्कोहल में ना चेंज हो जाए, एल्कोहल में चेंज ना हो जाए, जब तक ये हावी रहेंगे, ठीक है। तो यहां से ये बना देंगे एल्कोहल, और इसमें बनता है ethyl alcohol C H three C H two O H, ये एथिल एल्कोहल, ठीक है। अब एल्कोहल तो बन जाएगा, है ना, अब एल्कोहल बन गया, ठीक है, इसमें से एक गैस भी निकलती है, है ना, और वो गैस होती है सी ओ टू। कौन सी गैस होती है? सी ओ टू। तो ये हमारा बन गया एल्कोहल, है ना, हमें एल्कोहल ही बना था, बनाना था सीरे से, तो ये हमने बना लिया alcohol, ethyl alcohol, ethyl alcohol. Any problem? कोई दिक्कत नहीं होगी, ये सी ओ टू बाहर निकल गई। अब हमें क्या करना है, इसको बैलेंस करना है। देखो कार्बन हमारे पास कितने हैं, छह, यहाँ पर कितने हैं, एक और एक दो, है ना, और एक तीन। हमारे पास कितने हैं यहाँ पर, तीन है, लेकिन हमें चाहिए कितने हैं, छह है, है ना। तो आप क्या कीजिए, यहाँ पर आप दो लगा दीजिए, कितने लगा दीजिए, दो। तो यहाँ पर दो ये और दो ये, कितने हो गए, चार हो गए, और आप दो यहाँ पर लगा दीजिए तो कितने हो गए, छह हो गए। एच हमारे पास कितने हैं, बारह, यहाँ पर कितने हैं, तीन दूनी छह, दो दूनी चार, है ना, तो तीन दूनी छह और दो कितने हो गए, सॉरी दो दूनी चार, दस हो गया, और ये एच दो, तो हो गया बारह, बारह एच। ओ हमारे पास कितने हैं, छह, तो इधर देखो, इधर कितने हैं, दो, कितने हैं, दो, और इधर दो दूनी चार, चार और दो छह, बैलेंस हो गया। तो इस प्रकार से मेरे भाइयों सीरे से एल्कोहल का निर्माण किया जाता है, ठीक है। अब मैं आपको पूरी थ्योरी इसकी बता रहा हूं और उसमें सब कुछ चीजें क्लियर करा रहा हूं।
अब मैं दोस्तों आपको पूरी थ्योरी बता रहा हूं, आपको कैसे अपनी कॉपी में इसको लिखना है, तो एक एक चीज़ करके समझिए, है ना। तो दोस्तों इससे पहले एक इम्पोर्टेंट चीज़ और समझ लीजिए कि आपका जो एक ऑब्जेक्ट में आपके एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि सबसे मीठी शक्कर है, क्या बोला मैंने, सबसे जो मीठी शक्कर होती है वो कौन सी होती है। तो दोस्तों जो सबसे मीठी शक्कर होती है वो होती है फ्रैक्टोज। ये ऑब्जेक्ट के लिए आपका इम्पोर्टेंट पॉइंट रहा, है ना। अब हम इसकी पूरी थ्योरी देख लेते हैं कैसे क्या, ठीक है। तो सबसे पहले क्वेश्चन को तो मैंने समझा ही दिया है दोस्तों, क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से आएगा, है ना। तो सबके पहले आपको हेडिंग डालनी है सीरा, और सीरा के बारे में आपको बताना है, ठीक है। तो जो मैंने समझाया वही चीज़ यहाँ पर आपको मिल रही है, ठीक है। गन्ने के रस से शक्कर के क्रिस्टल पृथक कर लेने के बाद, अलग कर लेने के पश्चात एक गाढ़ा पीले रंग का चाशनी जैसा द्रव बचता है जिसे सीरा कहते हैं। ये मैंने समझा दिया है, इतना आप सीरा लिखोगे, है ना। इसके बाद आप अपनी कॉपी में हेडिंग डालेंगे, सीरे से एल्कोहल का निर्माण निम्न पदों में किया जाता है, है ना।
तो सबसे पहले आप क्या करोगे, इसका तनुकरण करोगे। क्या करोगे? तनुकरण। तनुकरण करने के लिए हम क्या करेंगे, सीरे में क्या करेंगे, जल मिलाएंगे। यहाँ, यहाँ पर सीरे की स्पेलिंग गलत है, आप सही कर लीजिएगा, ठीक है। सीरे में जल मिलाकर इसको 8 से 10% तनु विलयन बनाते हैं ना। आपको ज़्यादा पतला नहीं करना है, ऐसा नहीं करना है जैसे जल होता है इतना पतला कर लो, नहीं, 8 से 10% इसको तनु करना बनाना है, ठीक है। और इसमें अमोनियम सल्फेट क्या मिलाना है आपको, कुछ अमोनियम सल्फेट या अमोनियम फास्फेट, है ना। अमोनियम सल्फेट आपके पास अवेलेबल नहीं है तो अमोनियम फास्फेट मिला देना है, है ना। और थोड़ा सा इसमें मिला देना है आपको सल्फ्यूरिक अम्ल, है ना। तो ये हो गया आपका तनुकरण, तनुकरण हो गया। अब तनुकरण करने के बाद आप क्या करोगे, इसका किण्वन करोगे, है ना। तो किण्वन करोगे तो किण्वन करने के लिए आपको जो प्राप्त विलयन हुआ है, मतलब तनुकरण करने के बाद जो आपको विलयन प्राप्त हुआ है, उस प्राप्त मिश्रण में आप ईस्ट मिलाओगे। क्या मिलाओगे? ईस्ट। अब ये ईस्ट नहीं जानते क्या? हाँ देखो, आपके पता है जो दूध से दही बनता है, तो दही बनता है तो दही को एक दिन रखा रहने दो तो उसके ऊपर एक, ए, वो एक लेयर बन जाती है, एक लेयर बन जाती है जिसको हम बोलते हैं फपूड़न। क्या बोलते हैं? फपूड़न, है ना। तो वो उसमें उसे बोलते हैं हम ईस्ट, है ना। उस ईस्ट में आपके दो एंजाइम होते हैं, एक इन्वर्टेज और एक होता है जाइमेज, है ना। तो ईस्ट मिलाकर मिश्रण को 2 से 3 दिनों के लिए 25 से 30 डिग्री सेल्सियस ताप पर रख देते हैं और 25 से 30 डिग्री सेल्सियस ताप पर रख देंगे तब कुछ समय पश्चात निम्न अभिक्रियाएं शुरू हो जाएंगी, है ना। तो ये निम्न अभिक्रियाओं को मैंने अभी आपको बता ही दिया है। तो इतना लिखने के बाद जो मैंने आपको पहले अभिक्रियाएं समझाई हैं कि सीरे में उपस्थित शक्कर इन्वर्टेज जाइमेज इन्वर्टेज एंजाइम की उपस्थिति में ग्लूकोज और फ्रैक्टोज में परिवर्तित हो जाता है, उसकी रिएक्शन बताई है, है ना। और ग्लूकोज जाइमेज एंजाइम की उपस्थिति में एल्कोहल में परिवर्-, परिवर्तित होता है, इसकी रिएक्शन बताई है। तो ये सब इनके बाद लिखना है, है ना। जो थर्ड पॉइंट है ना, आ, हाँ नहीं नहीं ये सेकंड पॉइंट ही है, हाँ सेकंड पॉइंट जो बताया है इसके बाद आपको उन दोनों रिएक्शनों को लिख लेना है अच्छे से, ठीक है। तो ये दोस्तों आपका एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। I hope दोस्तों कि आपको पूरा शब्द समझ में आ गया होगा। अगर कहीं नहीं समझ, समझ में आया तो बताइएगा कि सर आप मुझे फेस वीडियो बनाकर दीजिएगा। देखो जो ज़रूरत थी चीज़ें समझाने की मैंने बोर्ड पर समझा दिया और बाकी स्क्रीन पर करा दिया, क्योंकि इसमें थ्योरी कुछ ज़्यादा थी इसके लिए, ठीक है। तो अच्छा लगा है दोस्तों प्लीज़ तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों लोगों को शेयर कीजिए, और अभी तक हमने आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, और अगले वीडियो में हम फिर आपसे मिलते हैं। तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच.